अलोग फ्रेंड्स आज की हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि जो फाइनेस्चल सर्विसेज या फिर सब्सक्राइब करता है तो उसके लिए कोई भी चार्ज नहीं लगेगा सब्सक्राइब करते हों तो यहां पर कोई भी प्रेंडिया रिमूव कर चुका लेकिन अधर बैंक्स में यह सब्सक्राइब करते हों तो यहां पर कोई भी आपको फीस रिकावर नहीं की जाएगी बैंक्स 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 डिस्स डिटा ट्रेट रांजेक्शन जो की यहां पर मर्चेंट डिलर रथान्जेक्शन करते हैं तो उनके उपर चार्जीं बैंक करता था उनकर्ट में भी यहां पर कटोती की गई है नेक्स जो में कंपनी से में बहुत बड़ी रिलीफ दी गई है यहां पर बहुत ही जांत से पढ़ने वाली बात है पर में तर से कि एंड बाली प्यावी कान भुट रिलीफ नेसे में परेख लेड बाल बालाद पर बिलीन है पर बालाद इन द elaborता है ने कर तक फिल्रिफ धिला प्रिफ पर बालीफ देस्ट थेक्ट का बाल फिलीफ अर्रिक लेगा से दोारी पर्ट ऑ्रिफ धिल्रिफ और है यहां पर सबसे बड़ी जो समझने वाली बात है कि यहां पर कंपनीज को बहुत बड़े रिलीफ दी गई है अगर वह कंपनीज और आज तक नहीं होई आज की डेट तक नहीं होई इसकी डूट चाहिए 2016 में 2017 में हो 2018 में 2019 मेरे कि अगर आप फस्ट अप्रेल से 30 सेप्टमबर के बीच में गर उस रिटर्न यह स्टेट्मेंट को फाइल कर देते हैं तो कोई भी चार्ज MCA के दौरा रिकावर नहीं किया जाएगा तो बहुत बड़ी रिलीफ है कंपनीज या फिर लिमिटेट लाइबिटी पार्टनर्शिप्स जो हैं जो MCA के अंदर रिस्टर्ड हैं अगर वो इस पिरिड के अंदर कोई भी फाइलिंग करते हैं जिस इरिस्पेक्टिव दू सबसे बड़ी रिलीफ यहां पर निकल के आ रही है तो नेक्स्ट बढ़ते हैं मेंडेटी रिक्वार्मेंट ओफ वोल्डिंग और बार्टर ऑफ बॉर्ड कंपनीज विदिन दा प्रेस्क्राइब नुट्यान कि जो बॉर्ड डारेक्टर की मीटिंग के लिए कंप्लाइंस तो आपको अधिशनल सिक्टी डेस का बेनिफिट मिलेगा आप नाइटी डेस के अंदर बॉर्ड मीटिंग करनी थी और वो तीजिन के अंदर कर सकते हैं उस मीटिंग को नेक्स जो कारों वाला पॉइंट है वह मैंने अनुदर वीडियो में डिसकस कर चुका हूं कि जो कारों के अप्लिकेबिल्टी है वह फाइनेशल एर नाइंटी टॉन्टी की बजाए टॉन्टी टॉन्टी वन से अप्लिकेबिल होगा जो कंपनी और ओडिटर के लिए जरूर् good करेंगे तन तो नन इंडिपेंडनेंस डारेक्टर सब्सक्राइ्ट टॉन्टी तो जो MAR veo वाइलेशन ट्रीट नहीं किया जाएगा नेक्स्ट पॉइंट की तरह बढ़ते हैं फिफ्ट पॉइंट है जो रिक्वार्मेंट टु क्रियेट डिपोजिट रिजिव ऑफ 20 पसंट डिपोजिट मैचुरिंग दूरिंग दॉरिंग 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 फाइनेशल यह तु सब्सक्राइट होती है तो अगर वह 20 पसंट डिपोजिट के लिए जो रिजर्व है अगर वह रिजर्व कंपनी 30 जून तक भी मैंटेन कर लेती है तो उसको ऐसे कंप्लाइम माना जाएगी आपने कंप्रिजेट के प्रोजिजन को कंप्लाइग किया है नेक्स पॉइंट न किसी डिबेंचर को रिडीम करना जाते किसी साल में तो उसको 50% के अमाउंट का 50% 30 अपरेल तक इंवेस्ट करना होता है इसपर इंस्टूमेंट के अंदर लेकिन अगर वह 30 जून तक भी 50% का माउंट इंवेस्ट कर देती है तो वह इस रिक्वार्मेंट को कंप्लाइब मा करना होता है लेकिन अबगी कोविड-19 को देखते हुए एडिशनल 6 मंथ उनको प्रवाइड किये गए हैं यान कि वह एक साल के इंदर कमेंस्मेंट ओब बिजनस सर्टिपेट यहां पर फाइल कर सकते हैं नियूली इंकोर्परेटिड कंपनीज और फाइलेशन फॉर कमेंस इंडिया के अंदर पिछले साल में 182 दिन तक इंडिया में रहना चाहिए था लेकिन अगर यह रिक्वार्मेंट फुल्फिल नहीं होती है तो इसको कम्पनीज अक्रवाइलेशन नहीं माना जाएगा शुरु मेंत के अंदर जो लिमिट से उसको कर दिया गया है जो कोई भी ऑसन है वह इसका बनीफिल सकता । सुँभार्मेट एहां पर उनीके लिए स्जियू करेगा और इन के लिएugโgado करेगा और यहिस मिणिस्रियो और गर्योंटепरו evaluating एबपर उपका कर दिये गए हैं तो थैंक्स पर वोचिंग फ्यूर एनी एफ एनी कोईरिज यू कन आस्क मी इन दे कमेंट गिवन ब्लोग थैंक्स पर वोचिंग